असलाम अलेकुम कैसे हैं आप लोग तो आस मैं बनाने वाली हूँ आलू मटर गाजर तो उसके लिए हमें चाहिए मसाले के लिए दो अदद प्याज दो अदद टमाटर और ये मैंने लिया है जिंजर यानिके अद्रक और ये है लसन अद्रक का पेस्ट एक जमच अब हम प्य हुआ है झाल जार ये विया है झाल जदी एक लिए लिए आता है ये लिए के जिए लिएकर भी जिएकर दो तो आखिए लिए। मैं टोमाटर पर चॉप करती हूं किम्के मसाले में चॉप चॉए हम खीक रहते हैं अच्छे से कल जाते हैं मिक्स हो जाते हैं अब मैं अद्रग को ब्री काट लूँगी आलूमटर गाजल में बरी कटे वी अद्रग बहुत अच्छे लगते हैं बहुत टेज़ देते हैं आपके अपनी चॉइस के मताबिक जाल सकते हैं अगर आपको पसंद है तो दो प्यास मैंने काट लिए हैं और ये अद्रग को मैंने काट लिया है बरीक बरीक एक चम्मटर ब्रीक अच्छे से के पाटेज़ दो बचिता हैं तो मसालों में लिया है एक चमच नमक आदा चमच लाल मिर्च आदा चमच हल्दी और थोड़ा सा सूका दनिया थोड़ा सा हम दम डालेंगे और हाफ चमच मैंने लिया है कुटी हुई लाल मिर्च अब इसमें डालेंगे ऑईल अपनी हंडिया के हिसाप से आप और डालें थोड़ा सा गरम ऑईल हो गया है अब इसमें डालेंगे प्यास अब इसको फड़ा ब्राउन होने लिए हुआ अब में इसमें डालेंगे अब रकलसन का पेस्ट अब इसको मिखते लेंगे तो अपनी इसमें डालूंगी दो टमाटर कटे हुए चॉप्ट अधर कटा हुआ बरी और यह मसाले अब इसको मैं मिक्स करूंगी तो यह मिक्स हो गया है अब इसको मैं थोड़ी देर के लिए डग दूंगी ताकि मसाल अची से बुंजाए इसको मैं थोड़ी दिर भी गोदिया था क्योंकि मैंने फ्रीज किया वे थे तो इसलिए कि यह नॉर्मल टेंप्रेचर पर आज़ाए तो अब में आलू को कट करते हूं जी तो मसाला भुन गया है अब में इसमें डालूंगी मतर क्योंकि मतर जो है वो थोड़ा सा टाइम लेते हैं और अब मैं इसको मिक्स करते हूं थोड़ी देर में इसको पकने के लिए रखती हूँ ताकि थोड़ी से ये नरभ हो जाएं फिर में इसमें गाजर और आलो एड़ करूँ जब तक मेरे मट्र गलते हैं उतनी देर में इनको वाश कर लेती हूँ ये बहुत गंदे थे तो मैं सोच रही थी कि नमक मिर्च वाले इसको में वाश कर लो हूँ जी तो ये मैंने वोश कर लिये हैं जी तो मैंने काट लिये हैं आलो भी और काजर भी तो आप में इसको डालती हूँ मैंने मिक्स कर दी हैं अब मैं इसको डग देती हूँ थोड़ी देर के लिए ताके सबजियां गल जाएं और अब मैं इसकी फाइनल लुक आपको दिखाऊंगी जी तो आलो मटर गाजर रेड़ी हैं जिस तरह से आप बनाते हैं आप भी मुझे मेरे साथ शेयर किजिएगा कमेंट बॉक्स में आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसको लाइक करें शेयर करें और कमेंट करना मत भूलिएगा थेंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए अलाहाफिज